क्या आपको पता है कि हैरी पॉटर का जो मेन कैरेक्टर है डैनियल रेडक्लिफ, उनको फाइंड करने के लिए 300 बच्चों का ऑडिशन हुआ था। आपने बहुत सारे टर्म्स को सुना होगा, बॉलीवुड, टॉलीवुड। आपको पता है लॉलीवुड के बारे में? लॉलीवुड एक एक्चुअल टर्म है और पाकिस्तान में जो मूवीज का, जैसे इंडिया के मूवीज को जो मेन स्ट्रीम मूवीज होते हैं उसको बॉलीवुड कहते हैं, वैसे ही पाकिस्तान के मूवीज को लॉलीवुड कहते हैं। लाहौर में पंजाबी और उर्दू में मूवीज बनता है, इसी को कलेक्टिवली लॉलीवुड कहा जाता है। नॉर्दर्न साउथ अमेरिका में एक कछुए का फॉसिल मिला और उस कछुए का जो साइज था वो एक कार के बराबर था। ये वही प्रजाति है कछुए के जो कि आज से 70 लाख साल पहले एग्जिस्ट किया करते थे। कोलंबिया के टाटाकोआ डेजर्ट में इन्हें फाइंड किया गया था। आप इस चीज से रिलेटेड कई आर्टिकल्स को देख सकते हो। और ये जो फोटो आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हो ये उसी टर्टल का फोटो है। इतने बड़े-बड़े जो टर्टल्स होते थे वो एक्चुअल में लाखों साल पहले धरती पे रोम करते थे। science की दुनिया ने ये चीज को नोटिस किया है कि पहले जो साइज था किसी भी क्रिएचर का वो बहुत ज्यादा था। जैसे पहले डायनासोर्स हुआ करते थे, फिर साइज छोटा होते गया और आजकल जो सबसे हाईएस्ट बड़ा साइज का जो जीव है, जो सबसे हाईएस्ट साइज है वो है ब्लू व्हेल का। अभी के टाइम पे ब्लू व्हेल से बड़ा कोई प्रजाति इस धरती पे नहीं है, बट पहले डायनासोर्स और इतने बड़े-बड़े टर्टल्स ये सब कॉमन था इस धरती के लिए। तो साइज जो है वो घटता गया है वक्त के साथ। तो इससे रिलेटेड और एक फैक्ट है कि आपने देखा होगा कि बहुत सारे हिस्टोरिक साइट्स पे बड़े-बड़े सीढ़ियां बनी हुई है। तो कुछ लोग ये थ्योरी लगाते हैं कि पहले के जमाने में या फिर अकॉर्डिंग टू हिंदू स्कल्पचर्स पहले के युग में जो लोगों का हाइट होता था वो बहुत लंबा होता था और बड़े-बड़े जीव जो है वो कॉमन होते थे, और जैसे जैसे टाइम बीतता गया साइज छोटा होते गया। जैसे ऐसा माना जाता है कि जो त्रेता युग था यानी राम जी का युग, उस टाइम नॉर्मल एवरेज हाइट जो है वो 9 से 10 फीट होती थी इंसानों की। ये इमेज देखो, ये एक बहुत ही अच्छा डिपिक्शन है इस सोलर सिस्टम के सबसे बड़े पहाड़ का। धरती का माउंट एवरेस्ट ये इतना ऊंचा है और धरती पे सबसे ऊंचा पहाड़ है। उसके बाद माउंट लोआ आता है, उसके बाद आता है ओलंपस मॉन्स, और ये जो है ये देखो इससे कितना बड़ा है, ये पूरे सौर मंडल का सबसे बड़ा पहाड़ है। आपने YouTube के कमेंट्स पे या फिर Instagram के कमेंट्स पे अक्सर देखा होगा कि लोग ग्रेटनेस को डिपिक्ट करने के लिए गोट लिखते हैं। जैसे कोई मेडल जीता तो वहां कमेंट करेंगे G O A T goat goat. तो इस गोट का मतलब बकरी नहीं होता है, एक्चुअल में जी ओ ए टी का मतलब होता है किसी गाने के नीचे अगर गोट लिखा हुआ है तो इसका मतलब नहीं बकरी, इसका मतलब है greatest of all time goat. कुछ ऐसे एब्रीवेशंस है जो कि अभी न्यू एज में चल रहे हैं एंड गोट उनमें से एक है, G O A T greatest of all time. आपने अक्सर फेमस जगहों को ऐसे इमेजेस में देखा होगा, ऐसे दिखते हैं, बट ये आपका एक्सपेक्टेशन है। एक्चुअल में जब आप किसी जगह का इमेज देखोगे ना तो आपको गूगल में उस जगह का नाम सर्च करने के आगे लाइव, उस प्लेस के नाम के आगे लाइव या फिर रियल पिक्चर करके सर्च करना चाहिए। आप एक्सपेक्ट करोगे ऐसा और दिखेगा कुछ ऐसा। ये है एक्सपेक्टेशन, ये है रियलिटी। जापान के जो टॉयलेट्स होते हैं उस पे आपको अक्सर ऊपर में ऐसा सिंक मिलेगा, आप उस पे हैंड वॉश कर सकते हो और जो आप हाथ धोते हो वो पानी नाला में न जाके वहीं पे स्टोर होता है और नेक्स्ट टाइम जब टॉयलेट करते हो तो वही पानी को फ्लश के लिए यूज किया जाता है। ऐसा माना जाता है कि इस सिस्टम के चलते जापान में लाखों litre of water yearly save होता है, क्योंकि फ्लश ऐसे पानी से भी हो जाता है। आपने अक्सर सुना होगा कि हमारे पाँच छः सात सेंसेस हैं, सेंसेस जो कहते हैं हम लोग, बट एक्चुअल में ह्यूमन बॉडी में बहुत तरह के सेंस होते हैं। सिर्फ सूंघना, देखना, ये सेंस के बदले ऐसे कुछ सेंसेस हैं जिसके बारे में हमें स्कूल में नहीं पढ़ाया जाता। जैसे एक बेसिक सा सेंस है बैलेंस, सेंस ऑफ बैलेंस, जिसके चलते हम लोग चल पाते हैं। जब कोई बच्चा चलना सीखता है तो वो इसी सेंस को डेवलप कर रहा होता है, सेंस ऑफ बैलेंस। आपने ये जरूर सुना होगा कि जब हम लोग छींकते हैं तो हमारा जो हार्ट है, दिल है, वो धड़कना बंद हो जाता है कुछ मिली सेकंड्स के लिए। आपने जहां से भी ये सुना है एक्चुअल में ये गलत है। हार्ट कभी भी बंद नहीं होता। अगर आधे सेकंड के लिए भी हार्ट बंद हो तो बॉडी के किसी भी पार्ट में ब्लड नहीं जा पाएगा और इससे इंसान मर सकता है। तो एक्चुअल में हार्ट का रिदम बदलता है, ना कि इंसान का हार्ट रुक जाता है छींकते समय। इंसान का रिदम बदल जाता है, हार्ट का जो रिदम है वो बदलता है, ना कि हार्ट रुक जाता है। एक बहुत फेमस मिथ है। हार्ट बीट का जो रेगुलरिटी है वो चेंज होता है। क्या आपको पता है कि ट्रिपल आर मूवी में जो ये वंदे मातरम का फ्लैग है, ये फ्लैग मूवी में यूज किया गया सिर्फ एक फिक्शनल फ्लैग नहीं है और इसे 1906 में पहली बार होस्ट किया गया था। 7 अगस्त 1906 पारसी बगान चौक कैलकाटा में इसको पहली बार होस्ट किया गया था। उसके बाद इंडिया के फ्लैग में बहुत सारे चेंजेस हुए हैं। उन सारे चेंजेस का समरी आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो। ये ये चेंजेस हुए थे। हमारे भारत का हिस्ट्री सच में वंडरफुल है एंड भारत से रिलेटेड और भी बहुत सारे अनसॉल्व्ड मिस्ट्रीज को हम लोगों ने एक्सप्लोर किया है पहले भी वीडियोस में। एंड आपको अनसॉल्व्ड मिस्ट्रीज तो बहुत पसंद है, ये तो मेरे को पता है। KUKUFM पे आपको हमारे हिस्ट्री से रिलेटेड बहुत सारे ऑडियो बुक्स मिल जाएंगे, जैसे अनसॉल्व्ड मिस्ट्रीज ऑफ इंडिया, जो कि एक बहुत ही खास ऑडियो बुक है। बहुत लोग सोचते हैं कि बुक्स को रीड करना बोरिंग होता है, but not any more. But आप अब बुक्स को ऑडियो फॉर्मेट में सुन सकते हो। KUKUFM पे आपको ऐसी बहुत सारे interesting real life unsolved mysteries and हमारे मार्वेलस हिस्ट्री से रिलेटेड बहुत सारे ऑडियो बुक्स और बुक समरीज मिल जाएंगे। एंड आप इनको हिंदी, इंग्लिश और अपने रीजनल लैंग्वेज में भी सुन सकते हो। I would highly recommend you to check out KukuFM। Link के नीचे डिस्क्रिप्शन के टॉप पे मौजूद है। एंड फर्स्ट 250 यूजर्स जो कि साइन अप करते हैं नीचे वाले लिंक से, उन्हें 50% ऑफ मिलेगा, यानी 399 का ईयरली सब्सक्रिप्शन सिर्फ और सिर्फ रुपीज 199 का मिलेगा। Coupon code आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो। So check out KukuFM now.
ब्रायन बर्ग ने 44 दिन लगाकर दो लाख अठारह हज़ार से भी ज़्यादा कार्ड्स को यूज़ करके ये स्ट्रक्चर बनाया था जो कि आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हो। एंड ये प्लेइंग कार्ड का यूज़ करके लार्जेस्ट स्ट्रक्चर है, जो कि नौ फीट पाँच इंच लंबा है। आपको मैंने बहुत सारे अमेजिंग बॉर्डर्स को दिखाया है, उन सब में से ये बॉर्डर देखो। ये ट्राई जंक्शन बॉर्डर है और इसे दुनिया के सबसे ऑसम बॉर्डर्स में से एक माना जाता है। इसे ट्रिपल फ्रंटियर कहा जाता है और इस जगह पे ये है अर्जेंटीना का लैंड, ये है ब्राज़ील का लैंड और ये है पैराग्वे का लैंड। इमेजिन करो कि आप सोए हुए हो और आपके सर पे कोई इंसान एक नाइफ लेके पूरा अंदर घुसा दिया, चाकू। तो क्या ऐसा अगर हुआ तो कोई इंसान बच पाएगा? यूजुअली माथे में चाकू घुसाने से कोई बच नहीं पाता है। मतलब ऐसे जितने भी केसेस हुए हैं, ज़्यादातर लोग नहीं बच पाए पूरे इतिहास में एक ही बार ऐसा हुआ है कि किसी इंसान के सर पे चाकू घुस गया है, फिर भी वो बच गया है। और ये हुआ है 1998 में माइकल हिल के साथ। एक अनजान इंसान ने उनके सर पे चाकू घुसेड़ दिया। और इस फ़ोटो में जो आप देख रहे हो, लिटरली इतने अंदर तक घुसेड़ दिया था। तो सबसे अमेजिंग बात है कि उनको एक भी इन्फेक्शन नहीं हुआ और वो अपना सारा कॉन्शियसनेस रीगेन कर लिए बिल्कुल नॉर्मली और सारे फ़ंक्शंस को एक हफ़्ते के अंदर ही रीगेन कर लिया। लेकिन उनके मेमोरी पे बहुत इफ़ेक्ट हुआ इस चीज़ का। उनको याद रखने में बहुत दिक्कत हो रहा था और उनका लेफ़्ट हैंड पैरालाइज हो गया था। बट फिर भी चाकू घुसने के बाद भी वो बचे रह गए, वो सबसे अमेजिंग बात थी। एक ह्यूमन हेड के अंदर से निकाला गया लार्जेस्ट ऑब्जेक्ट वाला केस था ये, और पूरे दुनिया में ये इकलौता ऐसा केस है। क्या वो पता है कि ये फैक्ट है गर्ल और बॉय के बारे में? क्या है कि साइकोलॉजी में ये पाया गया है कि जब किसी लड़के के ऊपर कोई लड़की इंटरेस्ट दिखाती है तो वो लड़का उसको ओवर एस्टिमेट करने लगता है। मतलब जितना लड़की दिखाएगी इंटरेस्ट एक लड़के पे, अगर वो मान लो फाइव दिखाई तो लड़के को लगेगा कि पचास दिखा रही है इंटरेस्ट, वो ओवर एस्टिमेट कर लेता है। और उसके उल्टा अगर किसी लड़की पे लड़का इंटरेस्ट दिखा रहा है तो इसको लड़कियाँ अंडर एस्टिमेट कर देती है। तो यूजुअली यही पाया जाता है हमारे रियल लाइफ में। और कुछ लोग को तो फाइव इंटरेस्ट भी नहीं देखने मिलता है, और कुछ लोग फाइव इंटरेस्ट को पाँच सौ ले लेते हैं, और कुछ लोग तो पाँच करोड़ ले लेते हैं। ये एक इंटरेस्टिंग सा साइकोलॉजिकल फैक्ट था। क्या आपको पता है कि ज्वेलरी के मामले में जो हम लोग ज्वेलरी पहनते हैं, इन सब का science भी होता है। आपने ये देखा होगा कि जो औरतें होती है वो पैर में सोने का पायल नहीं पहनती है, बल्कि चांदी का पायल पहनती है। और साइंटिफिक रीजंस के हिसाब से भी जो सिल्वर है, जो चांदी है, वो धरती के एनर्जी से वेल रिस्पॉन्ड करता है, और जो सोना है वो अपर बॉडी पे वेल रिस्पॉन्ड करता है ऑरा और एनर्जी को। तो इन सब के पीछे भी science होता है और पुराणों में इसका जिक्र भी किया गया है। क्या आपको पता है कि आजकल के समय में इंसान के ब्लड में माइक्रो प्लास्टिक्स मिल रहे हैं? ऐसे रिसर्चेस बहुत जगहों पे हुए हैं एंड माइक्रो प्लास्टिक्स पाए जा रहे हैं इंसान के ब्लड में, और ये इतिहास में पहली बार हो रहा है कि ब्लड में ऐसा कुछ पाया जा रहा है। एंड ऑफ कोर्स इसका रीजन है आजकल का पॉल्यूशन।
और फ्रेंड्स KUKUFM को चेकआउट जरूर करना और ये इंटरेस्टिंग सा unsolved mysteries of India audio book को जरूर सुनना। और ऐसे ही आपको बहुत सारे इंटरेस्टिंग ऑडियो बुक का पूरा एक गैलरी KUKUFM पे मिल जाएगा। वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑन कर लेना। Thank you so much for watching this video.